जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. जैसा कि हम सभी जानते हैं कि किसी भी देश को दुश्मन के अटैक, उसके वॉर से सुरक्षित रखने के लिए long range missiles का होना सबसे ज़्यादा जरूरी रहता है और इसलिए भारत की डीआरडीओ के द्वारा इस टाइप्स की missiles आपकी डेवलप की जाती हैं। आज के सेशन में हम Agni missile की पूरी सीरीज को कवर करेंगे, जहां पर अग्नि फर्स्ट से लेकर अग्नि सिक्स तक की missiles हैं, उनकी स्पेसिफिकेशन हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं आज के अपने इस सेशन की। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि Defence Research and Development Organisation, जिसका शॉर्ट फॉर्म आपका डीआरडीओ रहता है, उसने नाइनटीन एटीज़ में आपके आईजीएमडीपी प्रोग्राम, जिसका full form integrated guided missile development programme है, जिसके फादर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम माने जाते हैं, उन्होंने इस missiles को डेवलप करने का एक विजन रखा था। और सबसे पहली मिसाइल है Agni first missile. It is a type of a medium range ballistic missile, जिसको हम एमआरबीएम के नाम से जानते हैं। इस मिसाइल में आपका सिंगल स्टेज मिसाइल है और जब करगिल वॉर आपका 1999 में कंडक्ट हुआ था, तब हमें एक ऐसी missiles की सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी जो कि आपके 250 किलोमीटर से लेकर 2500 किलोमीटर के बीच तक की रेंज दे, और ये रेंज आपकी अग्नि फर्स्ट मिसाइल देती है। हम सभी जानते हैं कि आईजीएमडीपी प्रोग्राम के तहत टोटल आपकी 5 missiles बनाई गई हैं, जिसमें आपका आकाश, पृथ्वी, त्रिशूल, नाग और अग्नि शामिल हैं। और इसलिए अग्नि फर्स्ट मिसाइल इस सीरीज में आपकी बनाई गई। इस मिसाइल का यूज स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के द्वारा किया जाता है। इसकी टोटल लेंथ 15 मीटर की होती है और ये एक प्रकार की single stage composite rocket motor type engine वाली मिसाइल है। और इसका सबसे पहला इंडक्शन इंडियन आर्मी में वर्ष 2004 में आपका किया गया था। कुछ इंपॉर्टेंट अगर हम इसकी स्पेसिफिकेशंस देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसका type medium range ballistic missile यानी कि एमआरबीएम है, डिजाइनर डीआरडीओ है और डीआरडीओ ने इस टेक्नोलॉजी को ट्रांसफर आपका भारत डायनेमिक्स लिमिटेड को किया है और वही इसको डेवलप करती हैं यानी कि मैन्युफैक्चर करती हैं। पर एक मिसाइल की कॉस्ट आपकी 25 करोड़ की आती है, तो काफ़ी आपकी कॉस्टली मिसाइल है। और ऑपरेशन रेंज आपका 700 टू 1200 किलोमीटर तक है और इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है 2.5 किलोमीटर पर सेकेंड, ओके, यानी कि nine hundred, nine thousand kilometre per hour की स्पीड से आपका चलती है। और ये एक मीडियम रेंज की बैलिस्टिक मिसाइल होने के साथ 1200 किलोमीटर तक के क्षेत्र में भारी तबाही मचाने में पूरी तरीके से सक्षम है।
दूसरी हमारी आती है अग्नि फर्स्ट की सक्सेसर, जिसका नाम है अग्नि सेकंड मिसाइल। इस मिसाइल को भी डीआरडीओ ने ही डेवलप किया है और ये एक तरह की सेकंड स्ट्रैटेजिक बैलिस्टिक मिसाइल है आपकी अग्नि सीरीज की, और ये भी आपकी मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल यानी कि एमआरबीएम है, जिसमें आपका two solid fuel stage booster आपका लगा हुआ है, जिससे कि री एंट्री व्हीकल से हम इसको लॉन्च आसानी से कर सकते हैं। इस मिसाइल की टोटल आपकी जो लेंथ है वो 21 मीटर की है, यानी कि अपने प्रेडिसेसर से ये 6 मीटर ज़्यादा आपकी लंबी है और इसका यूज भी आपका स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के द्वारा किया जाता है। स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड का हेड आपका आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के ऑफिसर रोटेशन पर किया करते हैं। साथ ही साथ इसमें आपका कंपोजिट मटेरियल्स कार्बन के लगे हुए हैं, जो कि इसको आपका काफ़ी लाइट वेटेड देते हैं, जिससे कि ये काफ़ी दूर तक आपका वार कर सकता है और इसकी स्ट्राइक रेंज की कैपेबिलिटी 2000 किलोमीटर है और इसमें हम आसानी से 1000 किलोग्राम तक के पेलोड को लगा सकते हैं। तो देखें इसका स्पेसिफिकेशंस, टाइप इसकी एमआरबीएम है, डिजाइनर डीआरडीओ, मैन्युफैक्चरर बीडीएल। काफ़ी स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं कि डिजाइनर और मैन्युफैक्चरर में डिफरेंस क्या होता है। डिजाइनर यानी कि हम कह सकते हैं कि इसका डेवलपमेंट किसने किया है, तो डीआरडीओ ने किया है, और मैन्युफैक्चरिंग करने का काम किसको दिया गया है, बीडीएल को दिया गया है। बीडीएल आपके मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आने वाली एक public sector defence undertaking company है। इसकी भी पर यूनिट कॉस्ट आपकी 2525 करोड़ रुपीस है और ऑपरेशनल रेंज आपकी 2000 टू 3500 किलोमीटर ये आसानी से दे सकती है। मैक्सिमम स्पीड इसकी 3.5 किलोमीटर पर सेकंड, यानी कि जिसको हम 14,040 किलोमीटर पर आवर कहते हैं। अग्नि सेकंड की जो आपकी सक्सेसर है उसका नाम अग्नि थर्ड है और अग्नि थर्ड को 2011 में आपका इंट्रोड्यूस करवाया गया था, यानी कि कमीशन करवाया गया था। ये एक प्रकार की आपकी आईआरबीएम मिसाइल है, ये एमआरबीएम नहीं है, ये आपकी आईआरबीएम है। आईआरबीएम का full form intermediate range ballistic missile आपका होता है, जिसकी रेंज की कैपेबिलिटी 3000 से लेकर 5000 किलोमीटर तक रहती है और ये मोस्ट एक्यूरेट आपका स्ट्रेटेजिक बैलिस्टिक मिसाइल है पूरे वर्ल्ड में। ओके, तो एक्यूरेसी के मामले में सबसे बेहतरीन आपका है। इसमें भी आपका जो मिसाइल की लेंथ है 16.7 मीटर है और इसमें आपका two stage solid fuel missile लगा हुआ है और इसमें हम पेलोड आपका 1500 किलोग्राम तक का कैरी कर सकते हैं। और रेंज तो आपने देख लिया, एस्टिमेटेड 3000 टू 3500, और अगर हम थोड़ा इसको बढ़ा देते हैं तो आपका 5000 चला जाता है। बाकी टाइप आपने देखा IRBM, designer पहले की तरह डीआरडीओ, मैन्युफैक्चरर बीडीएल को ही दिया गया है। यूनिट कॉस्ट 25 करोड़ रुपीस यानी कि 250 मिलियन रुपीस। मैक्सिमम स्पीड 15 मैक की, आप समझ सकते हो कि यानी कि स्पीड ऑफ साउंड से 15 टाइम्स तेज चलने वाली ये अग्नि थर्ड मिसाइल है और ऑपरेशनल रेंज आपकी 3000 टू 5000 किलोमीटर की है। इसका आपका जो सक्सेसर है वो अग्नि फोर्थ है। तो अग्नि फोर्थ आपकी अग्नि सीरीज की मिसाइल है जिसको डेवलपमेंट आपका डीआरडीओ के द्वारा किया गया है। इसको पहले हम अग्नि सेकंड प्राइम के नाम से जानते थे। अभी आप जानते हो कि अग्नि पी से रिलेटेड काफी क्वेश्चन पूछा जाता है जिसकी रेंज आपकी 1000 टू 2000 किलोमीटर है और ये भी आपकी एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है। इसी तरीके से अग्नि फोर्थ भी आपका न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है जिसमें आपकी काफी नई टेक्नोलॉजीज, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम इसमें आपका इक्विप किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। इसकी जो स्ट्राइकिंग इस कट इसकी जो स्ट्राइकिंग कैपेबिलिटी है वो आपकी 4000 किलोमीटर की है, यानी कि एकदम एक्यूरेट उस पर वार करता है और 20 मीटर्स लॉन्ग, ठीक है, ये इसकी हम कह सकते हैं कि लेंथ है इसकी। और री एंट्री व्हीकल से हम इसको लॉन्च कर सकते हैं और भारत के स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के द्वारा इसका यूज किया जाता है जिसमें multi stage composite rocket type engine इसमें लगे हुए हैं। इसकी अदर अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस देखें तो जैसा आपने देखा टाइप आईआरबीएम, डिजाइनर डेवलपर आपका डीआरडीओ, मैन्युफैक्चरर बीडीएल, वॉरहेड इसमें आपका conventional thermobaric strategic nuclear weapon हम लगा सकते हैं, यानी कि जैविक युद्ध और न्यूक्लियर युद्ध दोनों ही हम इससे कर सकते हैं। ऑपरेशन रेंज आपका 4000 किलोमीटर का है। पहले इसको हम जानते हैं कि अग्नि सेकंड के नाम से, प्राइम के नाम से हम इसको जाना करते थे। नेक्स्ट हमारी है अग्नि फिफ्थ मिसाइल, जिससे पूरी दुनिया भयभीत है और मेनली आपके जो एशिया कॉन्टिनेंट के दूसरे वाले हमारे बगल वाले पड़ोसी हैं, यानी कि यूरोप हो गया आपका, ठीक है, वो लोग भी, क्योंकि इसकी रेंज आपकी दूसरे कॉन्टिनेंट तक है और इसलिए इसको हम आईसीबीएम मिसाइल कहते हैं, यानी कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, जिसका डेवलपमेंट डीआरडीओ के द्वारा किया गया है और इसकी स्ट्राइकिंग कैपेबिलिटी दुनिया में सबसे बेहतरीन है। साथ ही साथ इसका जो आपका रेंज है 8000 किलोमीटर, इसकी जो आपकी लेंथ है 17.5 किलोमीटर लॉन्ग है। थ्री स्टेज आपका सॉलिड फ्यूल इंजन इसमें लगा हुआ है जो कि इसको 5000 किलोमीटर तक की एक्यूरेट आपका स्ट्राइकिंग टारगेट देता है, यानी कि 5000 किलोमीटर तक पिन पॉइंट आपका ये हमला करेगा और अगर हम इसकी रेंज बढ़ाते हैं तो ये 8000 किलोमीटर तक आसानी से जा सकता है। अभी हाल ही में इसको 27 अक्टूबर 2021 को आपका लॉन्च भी किया गया था। टाइप आप देख सकते हो, ये इसमें आईसीबीएम टाइप आ जाता है, okay, intercontinental ballistic missile, यानी कि एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट, मान लो आप जैसे एशिया से आपका यूरोप तक, और ये मिसाइल आसानी से बीजिंग तक हमला करने में सक्षम है। डिजाइनर इसकी डीआरडीओ, मैन्युफैक्चरर पहले की तरह आपका बीडीएल है। यूनिट कॉस्ट 50 करोड़ रुपीस, क्योंकि ये आपका आईसीबीएम है, कन्वेंशनल आपका थर्मोबैरिक nuclear वेपन ले जाने में पूरी तरीके से सक्षम है। ऑपरेशन रेंज आपका 5500 किलोमीटर तक की है, ठीक है। कोई भी देश अपनी ऑपरेशन रेंज पूरी तरीके से उसको आ, आपका हम कहते हैं टेबल पे नहीं लाता है, क्योंकि थोड़ा सिक्योरिटी का इशू हो जाता है। लेकिन मान के चलिए ये 8000 तक आसानी से ये कवर कर सकता है। अब इसका जो सक्सेसर आने वाला है, जिसकी आपको, हमको और पूरे भारतवासियों को तलाश है और हम बेसब्री से इसका इंतजार कर रहे हैं, उसका नाम है अग्नि सिक्स मिसाइल, ठीक है। अभी अंडर डेवलपमेंट आपका चल रही है, जिसकी रेंज आपकी मोर देन 10,000 किलोमीटर तो आसानी से होगी और इसका डेवलपमेंट भी आपका डीआरडीओ कर रहा है। किस प्रोग्राम के तहत? IGMDP, integrated guided missile development programme के तहत कर रहा है, जिसमें आपका MIRV capable intercontinental ballistic missile रहेगी और ये आपकी किसी भी लोकेशन में न्यूक्लियर वॉरहेड को, अपने nuclear वेपन को किसी भी टारगेट पर पहुंचाने की कैपेबिलिटी रखती है। तो यहाँ से हमने अग्नि सीरीज की टोटल सिक्स मिसाइल्स को कवर कर लिया है। आशा है आपको जो है वीडियो अच्छा लगा होगा। साथ ही साथ अपने आने वाले इंटरव्यू, एग्जाम और रिटन कोर्सेज की तैयारी करने के लिए आप सभी हमारे कोर्सेज से जुड़ सकते हैं, जहां पर सभी कोर्सेज के बंडल्स और टेस्ट सीरीज अवेलेबल हैं। कोर्स में जुड़ने से पहले आप सभी इस वॉरियर टेन कोड का यूज़ कर लें, जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज पे मिलता जाएगा। जय हिंद एंड बेस्ट ऑफ लक।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssb interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।